आज हम instant rabdi बनाएँगे। instant rabdi बनाने के लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है, सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे एक पतीले में आधा लीटर के ऊपर थोड़ा सा दूध लिया है। ये फुल फैट क्रीम दूध है। उसी के साथ मैंने एक बाउल में आधा बाउल कंडेंस मिल्क लिया है, दो चम्मच मिल्क पाक पाउडर लिया है, दो चम्मच मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है और एक चम्मच मैंने कस्टर्ड पाउडर लिया है, थोड़े से बादाम और काजू उसमें मैंने स्लाइस करके काट के लिए और एक छोटा चम्मच हमने यहाँ पे इलायची का पाउडर लिया है। तो सबसे पहले तो हमें इस दूध को अच्छे से उबालना है फ्रेंड्स। हमें बहुत ज़्यादा इसे उबालना नहीं है, बस हल्का सा हमें इसे एक पाँच दस मिनट के लिए उबालना है। इस तरह से मैंने एक गैस पे पॉट रख दिया है। अब हम इसमें दूध डाल देंगे। ये फुल फैट क्रीम वाला दूध है फ्रेंड्स। हमें रबड़ी बनाने के लिए फुल फैट क्रीम वाला ही दूध लगता है। अब हम गैस को ऑन कर देते हैं और इसे एक दस मिनट तक अच्छे से उबाल लेते हैं। हमें बहुत ज़्यादा उसे उबालना नहीं है, ना तो रिड्यूस भी करना है। दस मिनट के बाद हमारा जो दूध है इस तरह से उबलने लगेगा फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। तब हम उसे एक चम्मच से चलाते जाएँगे ताकि जो हमारा फुल फैट वाला क्रीम का दूध है वो नीचे तले में ना चिपके। अब हम उसमें हमने जो मिल्क पाउडर लिया था वो भी डाल देते हैं। मिल्क पाउडर यहाँ पे हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। जो भी सूखी चीज़ें अगर हम दूध में डालते हैं तब हम उसे थोड़ा थोड़ा करके ही डालते जाएँगे, वरना इसमें गुठलियाँ हो सकती हैं। अब इस तरह से हमें उसे चम्मच से चलाते जाना है। अब हम पूरा ही मिल्क पाउडर उसमें डाल देते हैं, फिर से एक बार उसे चम्मच से मिक्स कर लेंगे। जो हमने कस्टर्ड पाउडर लिया था एक चम्मच, उसे मैंने ठंडे दूध में भिगो के उसका घोल बना के डाल रही हूँ, क्योंकि कस्टर्ड पाउडर सूखा डालने से दूध में गुठलियाँ हो सकती है। अब उस पर हमने जो दो छोटे चम्मच कॉर्न का फ्लोर लिया था वो भी डाल देते हैं और उसे एक चम्मच से अच्छे से चला लेते हैं ताकि उसमें गुठलियाँ ना हो। याद रखिए, जो सूखे पाउडर है कभी भी दूध में ना डालिए, वरना उसमें गुठलियाँ हो सकती है। और डाल, अगर डालते भी है तो थोड़ा थोड़ा करके डालते जाइए। अब उसमें हमने जो आधा बाउल के ऊपर कंडेंस मिल्क लिया था वो भी डाल देते हैं। इसमें हम इलायची का पाउडर भी डाल देंगे और उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें इस दूध को ज़्यादा उबालना नहीं है, बस एक सात मिनट और हम इस दूध को उबालते जाएँगे फ्रेंड्स। सात मिनट में हमारी जो instant rabdi है वो बनके रेडी हो जाएगी।
आप देख सकते हो धीरे धीरे जो दूध है गाढ़ा बनने लगा है। सात मिनट हो चुके हैं यहाँ पे, आप देख सकते हो जो हमारा दूध है अब पूरी तरह से गाढ़ा होने लगा है। हमें इसे कंटिन्यूसली चलाते जाना है फ्रेंड्स, वरना हमारा जो दूध है नीचे तले में लग सकता है। हमें इसे साइड से भी जो हमने मलाई चिपकी है वो भी हम उसे निकाल देते हैं और उसे कंटिन्यूसली चम्मच से चलाते जाएँगे। यहाँ पे हमारी जो रबड़ी है अब पूरी तरह से रेडी हो चुकी है। अब मैं गैस को ऑफ़ कर देती हूँ और उसे एक पाँच मिनट ठंडा होने देती हूँ। फिर इसे हम एक बाउल में निकाल देंगे फ्रेंड्स। जो हमारी रबड़ी है पूरी तरह से रेडी हो चुकी थी, मैंने उसे ठंडा करके एक बाउल में निकाल लिया है। अब हम इसमें थोड़े से सूखा मेवा डाल देते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़े से काजू और थोड़े से बादाम लिए हैं। चाहो तो आप आपके मनपसंद अनुसार सूखा मेवा ले सकते हो। आप इसमें पिस्ता भी उसको स्लाइस करके डाल सकते हो। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो हमारी जो रबड़ी है, dryfruits की रबड़ी पूरी तरह से रेडी हो चुकी है। ये सिर्फ सत्रह मिनट में हमारी रबड़ी पूरी तरह से रेडी हो चुकी है। टोटल प्रिपरेशन टाइम से कुकिंग टाइम तक सिर्फ सत्रह मिनट लगे हैं हमें रबड़ी बनाने में। भी अच्छी लगती है फ्रेंड्स तो प्लीज़ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिए।